अरे बड़ी बहु आज तेरे बुवाजर फुभाजी आएंगे बेटा तो खाना उसी साब से बना लेना ममी जे कुछ जादा नहीं हो रहा अरे घर की साफ सपाई लेलो बरतन लेलो कपड़े लेलो हर काम के लिए मैं ये घर मेरा ही है मेरी देवरानी घर नहीं है वो मैडम तो सुबह सुबह चली जाती है तयार होके सारा दिन घर के कामों में मैं पिस्ती रहूं हरे तो बेटा वो जो नोकरी कर रही है यह इसी घर के लिए ही तो कर रही है, हाद इखर का खर्चा उसी की नोखरी से चल रहा ही है, समझ ले, और वो भी बार काम ही कर रही है बिटा, कोई खाली तो बैठी नहीं है, दिखता है जैसा काम कर रही है, देख बड़ी वो, तु गलत सोच रही है, अरे, काम तू भी कर र तो पिर कहा देना साफ साफ, कि घर पर कोई भी मेमान आएगा या एक्स्ट्रा काम होएगा ना, तो अपने ओफिस के छुट्टी लिया करेगी, सारे घर काई काम मेरे कंदों पर आ गया है, मैं क्या घर के काम करने के लिए रह गया है, उसका कोई फर्ज नहीं बनता है, और जरा सोच, तु भी नोकरी करने बाहर जाएगी, तो फिर घर कोन समालेगा, ये समझ ले, वो जो बाहर नोकरी कर पारी है न, वो इसलिए कर पारी है क्योंकि घर समालने के तू है, बेटा, एक दुसरे के सायोग से ही घर चलता है, ऐसे थोड़ी, हाँ तो ठीक है ममी जी, ब आगई वो, आगई मेडम, देख, आज एना बात साफ साफ होई जानी चाहिए, पर क्या हुआ दिदी, हरे, हरे, इसे पाने वाने की तो पूछ, वो तो पूछने से रहे, तू तो आती सिर पे चड़ गई इसके, था कि आ रही आई अगली, क्या हुआ ममी जी, मैं बताती देख, अब मेरे से अकेले ये घर के काम नहीं होते, खुद तो चली जाती है तू सुबह सुबह, और ये सुबह से लेके मैं राद तक मेरे से ये घर के सारे काम नहीं होते है अकेले, अब तो जबी मेरे सा संग बराबर काम करवाना पड़ेगा, नहीं तो तो देख ले, प तो सारे सुबह के ही होते हैं साव सफाई कपड़े लट्य जाड़ों पोचा और उपर से आए गए का खाना वो रह गया अलग हाथो भड़ी वो घर की साव सफाई के लिए बरतनों के लिए तो काम वाली लगी हुई है न और कपड़ों के लिए और रही कपड़ों की वो मशीन भी बहू नहीं लागे दी थी न तैरी लिए कि दिरी दुखी नहीं हो смज़े उसके हिस्से का तो काम हो ही रहा है न हाँ तो कौन से हैसान कर रहा है मेरे उपर रसोई की तो सारी जिम्मेदारी मेरे ही सिर्फे है न रसोई मैं तो मुझे ही लगना पड़ता है न तो ठीक है खाने से परिशानी है न तुझे तो सुबह का खाना मैं बना दिया खरूंगी ठीक और बोल बहुत बढ़िया ताकि कल को आपको यह बात कहने को मिल जाए कि बहु के होते सोते देखो सास को खाना बनाना पड़ रहे अब तो इस बट भी नी ली जारी उस बट भी नी ली जारी अखिर चाहती क्या है तू यह तो बता मैं बस यही चाहरी हूँ जब घर पर इसके जड़त होना तो यह घर पा रही रहे बस और कुछ ने दीदी अरे प्रिया तू दीदी मैं आपको दवाई देने आई थी अब दवाई ले लो अब आप यह बताओ क्या खाओगे वही बना दूँगे खाने में और आप काम की टेंशन मत लेना मैं हूँ ना पर तिरा ओफिस दीदी मैंने छुटी ले लिया है पास दिन की एक बात बताओं दीदी मैं जो यह नौकरी कर पारी हूँ न वो सब आपकी बदोलत है अगर आप नहीं होती तो मैं शायद यह जौब नहीं कर पाती मैं बे फिकर होके अफिस चली जाती हूँ क्योंकि मुझे पता रहता है कि आप पीछे से सारे घर समाल लोगे सारे घर का काम समाल लोगे लेकिन अब आप मैंने छुटी इसलिए ली क्योंकि मुझे पता है कि आपको मेरी ज़रत है आप चिंदा मत करो दीदी मैं सब समाल लोगी आप बस रेस्ट करो प्रिया मुझे माफ कर दे मुझे बहुत बड़ी गलती होगी मैं तुझे पहचाने नहीं पाई